हाय स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे। तो स्टूडेंट्स, आप लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल Focus Classes पर। मेरा नाम Deepak Rajoria है और आज हम लोग बात करने जा रहे हैं नाइन्थ क्लास के चैप्टर Number Systems के एक्सरसाइज वन पॉइंट फोर से क्वेश्चन नंबर फाइव, जो कि अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि इस क्वेश्चन के थ्रू हम लोग एक बहुत ही प्यारा सा कॉन्सेप्ट सीखने जा रहे हैं। ठीक है, तो चलिए वापस आ जाते हैं क्वेश्चन पर, देख लेते हैं क्वेश्चन में क्या दिया, फाइनली हम लोगों को करना क्या है। तो क्वेश्चन में हम लोगों को बोला है rationalise the denominators of the following, और यहाँ पे हम लोगों को देखो फोर नंबर्स दे रखे हैं, और जब हम लोग इन नंबर्स को ऑब्जर्व करें तो सारे के सारे नंबर्स कैसी फॉर्म में, फ्रैक्शनल फॉर्म में। फ्रैक्शनल फॉर्म में साथ में हम लोग एक और चीज़ ऑब्जर्व कर रहे हैं कि भैया इन सारे के सारे नंबर्स का जो डिनोमिनेटर है वो अपने आप में कैसा नंबर है, एक इरेशनल नंबर है। और क्वेश्चन हम लोगों से कह रहा है कि इन्हीं इरेशनल नंबर्स में, यानी कि इन्हीं डिनोमिनेटर्स को बेटा रैशनल नंबर्स में चेंज करके लिखना। ठीक है, कैसे करते हैं वो चीज़ समझने से पहले एक बहुत ही प्यारा सा कॉन्सेप्ट है जो हम लोगों को समझ लेना जरूरी है। ठीक है, तो जब भी कभी बेटा इस तरीके का क्वेश्चन हो जहाँ पे कि हम लोगों को कोई भी नंबर पी अपॉन क्यू की फॉर्म में, यानी कि फ्रैक्शनल फॉर्म में हम लोगों को दे रखा हो, डिनोमिनेटर इरेशनल हो, तो कुछ चीज़ें जान लेना जरूरी है। वही चीज़ हम लोग पहले जानने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए कोई भी हम लोगों को डिनोमिनेटर दिया है, ठीक है, अब वो डिनोमिनेटर बेटा हम लोगों को कैसा दे रखा है, इरेशनल नंबर दे रखा है अपने आप में। अभी इरेशनल नंबर ना दो तरीके का हो सकता है, या तो ये क्या हो सकता है मोनोमियल, या फिर हो सकता है बाइनोमियल। ठीक है, हालांकि ट्राइनोमियल हो सकता है, लेकिन हम लोगों को जब रैशनलाइजेशन से रिलेटेड क्वेश्चन होगा ना तो ट्राइनोमियल को भी बेटा किसमें चेंज कर लेना होता है, बाइनोमियल में चेंज कर लेना होता है, और वो हम लोगों के सिलेबस से थोड़ा सा बाहर भी है। तो अभी के लिए हम लोग मान के चलते हैं कि अगर किसी भी नंबर का डिनोमिनेटर एक इरेशनल नंबर है तो वो इरेशनल नंबर क्या क्या दिया जा सकता है हम लोगों को, या तो मोनोमियल दिया जा सकता है या फिर बाइनोमियल दिया जा सकता है। अच्छा, मोनोमियल कहने का मतलब क्या है? मोनोमियल कहने का मतलब है कि डिनोमिनेटर के अंदर सिर्फ एक टर्म होगा। वहीं बाइनोमियल कहने का मतलब है कि डिनोमिनेटर के अंदर दो टर्म्स होंगे। ठीक है जी। अब जब बेटा हम लोगों को किसी भी नंबर का डिनोमिनेटर इरेशनल है और उसमें कितने टर्म्स हैं, एक ही टर्म है, मतलब वो मोनोमियल है, तो ऐसे केस में उस डिनोमिनेटर को हम लोग रैशनलाइज कैसे करें? तो रैशनलाइज करने के लिए बेटा फिर से हम लोग देखेंगे तो दो चीज़ें हम लोगों को दिखाई देंगी, यानी कि दो तरीके के नंबर्स हम लोगों को देखने को मिलने वाले हैं। पहले टाइप के नंबर्स में जैसे कि आपको दे दिया रूट थ्री, और एक एग्जाम्पल चलिए यहाँ पर लिख लेते हैं अंडर रूट एट। तो बेटा मान लीजिए किसी भी नंबर का डिनोमिनेटर हम लोगों को दिया है, पहले केस में हम लोगों को दे रखा है अंडर रूट थ्री, तो भाई अंडर रूट थ्री को अगर रैशनलाइज करना है तो हम लोग कैसे करें, और रूट एट दे रखा है किसी भी नंबर का डिनोमिनेटर, तो इसको रैशनलाइज करना है तो कैसे किया जाए। तो देखो याद रखो, जब भी कभी मोनोमियल हम लोगों को दे रखा होता है तो रैशनलाइज करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, एक नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं, और वो नंबर क्या होता है, वो होता है बेटा इरेशनल फैक्टर। क्या होता है? Irrational factor. जब कभी हम लोगों को इस तरीके का नंबर दिया जाए, मोनोमियल की बात कर रहे हैं अभी हम लोग, जिसमें कि अंदर रूट के अंदर लिखा हुआ नंबर अपने आप में प्राइम नंबर हो, तो ऐसे केस में बेटा उसका इरेशनल फैक्टर खुद वही नंबर होता है। ठीक है, तो थ्री कैसा नंबर है? प्राइम नंबर है, रूट में लिखा हुआ है, इरेशनल हुआ, तो इसका इरेशनल फैक्टर क्या होगा? इरेशनल फैक्टर बेटा इसका खुद रूट थ्री ही होगा। ठीक है, तो ऐसे केस में हम लोग अगर इसको रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे तो नंबर चेंज हो जाएगा किसमें, एक रैशनल नंबर में। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। एक और एग्जाम्पल दे देता हूँ, जैसे कि अंडर रूट सेवन होता तो इसका इरेशनल फैक्टर क्या होता, इसका भी इरेशनल फैक्टर बेटा अंडर रूट सेवन ही होता। क्यों? क्योंकि सेवन अपने आप में कैसा नंबर है, एक प्राइम नंबर है। ठीक है, अब आ जाओ जी यहाँ पर, यहाँ पे हम लोग देखें तो अंडर रूट एट दे रखा है, तो क्या एट बेटा एक प्राइम नंबर है? तो आपका जवाब होगा नहीं, एट प्राइम नंबर नहीं है, कॉम्पोजिट नंबर है। और जब कॉम्पोजिट नंबर दिया जाता है ना तो थोड़ा सा हम लोगों को काम करने की ज़रूरत है। ऐसे में काम क्या करते हैं वो चीज़ समझें भाई। हम लोग क्या करते हैं, रूट एट है ना, तो इस एट को बेटा करो प्राइम फैक्टराइज, और जब एट को प्राइम फैक्टराइज करोगे तो इसके प्राइम फैक्टराइजेशन में क्या मिलेगा, two into two into two. और हम लोग जानते हैं कि किसी भी नंबर के प्राइम फैक्टराइजेशन में जो कि रूट के अंदर लिखे हुए हैं, तो ऐसे केस में बेटा जिस जिस प्राइम फैक्टर का पेयर बनता है उसके बदले एक नंबर बाहर लिख देते हैं हम लोग। तो देखो यहाँ पर टू का पेयर बनाना, तो इस टू के पेयर के बदले क्या लिख सकते हो, एक टू बाहर लिख सकते हो और अंदर कौन बचेगा, ये रूट टू। ठीक है जी, बात यहाँ तक समझ आई। इसका मतलब बेटा अंडर रूट एट में दो नंबर्स हम लोगों को मिल रहा है, यानी कि दो फैक्टर्स हम लोगों को मिल रहे हैं, जिसमें से एक तो क्या है, एक है बेटा रैशनल फैक्टर और ये क्या है, ये है इरेशनल फैक्टर। और अभी क्या सीखा, जब हम लोगों को बेटा डिनोमिनेटर एक मोनोमियल नंबर दिया होता है तो उसको रैशनलाइज करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं इरेशनल फैक्टर से। इसका मतलब अंडर रूट एट को अगर रैशनलाइज करना है तो इसका इरेशनल फैक्टर क्या होगा जिससे कि रैशनलाइज किया जा सके, रूट टू। मतलब अंडर रूट एट को किससे मल्टीप्लाई करना होगा, अंडर रूट टू से। और अगर हम लोग रूट एट को रूट एट से रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक रैशनल नंबर हम लोगों को जाने वाला है। I think ये बात समझ आ गई होगी। चलिए एक दो एग्जाम्पल्स और ले लेते हैं। सपोज करिए अंडर रूट ट्वेल्व दे रखा है, तो बेटा ट्वेल्व कैसा नंबर है, कॉम्पोजिट नंबर है, तो क्या करना है, इसको फैक्टराइज करके चेक कर लेना है। ठीक है, तो फैक्टराइज करो, इसको लिख सकते हो two into two into three, और बेटा टू का पेयर बना तो आप इस टू के पेयर के बदले एक टू बाहर लिख सकते हैं, तो अंदर कौन रह गया, रूट थ्री। तो ये हुआ बेटा रैशनल फैक्टर और रूट थ्री क्या हुआ, इरेशनल फैक्टर। और अब अगर अंडर रूट ट्वेल्व को हम लोगों को बेटा रैशनलाइज करना है तो किससे मल्टीप्लाई करें, इरेशनल फैक्टर यानी कि रूट थ्री से मल्टीप्लाई करें। I think यहाँ तक की कहानी आपको समझ आ गई, ठीक है। अब आ जाओ कि अगर डिनोमिनेटर बेटा इरेशनल नंबर है और वो इरेशनल नंबर कैसा है, बाइनोमियल है, तो उस केस में उस नंबर को बेटा रैशनलाइज करने के लिए हम लोग किससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ये चीज़ हम लोग सीखने जा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए ये वाला पार्ट हटा देते हैं फिलहाल के लिए। तो बेटा बाइनोमियल दे रखा है। अब बाइनोमियल को जब हम लोगों को क्या करना होता है, रैशनलाइज करना होता है, तो बेटा हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं किससे, कॉन्जुगेट से। और कॉन्जुगेट का मतलब क्या होता है, किसी भी इरेशनल नंबर का कॉन्जुगेट खुद वही नंबर होता है, इससे बीच का साइन चेंज होता है, करेक्ट है। इसका मतलब अगर बाइनोमियल का एक एग्जांपल आपके सामने रखूं तो टू प्लस रूट थ्री मैंने लिखा, कितने टर्म्स हैं, देखो एक ये है और दूसरा ये है, तो बेटा दो टर्म्स है, और अगर दो टर्म्स है तो एक ऐसा नंबर हुआ बाइनोमियल, और इसके अंदर एक इरेशनल है, और हम लोग जानते हैं रैशनल और इरेशनल का कॉम्बिनेशन क्या होता है, इरेशनल मतलब कुल मिला के नंबर बना रैशनल, ठीक है। दो टर्म्स वाला इरेशनल नंबर है मतलब ये बाइनोमियल है, और इसका कॉन्जुगेट क्या होगा बेटा, इसका कॉन्जुगेट खुद यही नंबर होगा, सिर्फ जो बीच का साइन है वो चेंज हो जाना है, ठीक है। प्लस है तो माइनस कर दो, माइनस है तो प्लस कर दो, तो इसका मतलब इसका कॉन्जुगेट होगा टू माइनस रूट थ्री, ठीक है। बिल्कुल इसी तरीके से अगर नंबर होता टू माइनस रूट थ्री तो इसका कॉन्जुगेट क्या होता है, इसका कॉन्जुगेट होता है टू प्लस रूट थ्री, ठीक है। तो दोनों नंबर्स जो कॉन्जुगेट हम लोग बोल रहे होते हैं ना, दोनों ही एक दूसरे के क्या होते हैं, कॉन्जुगेट होते हैं। एक और एग्जाम्पल लिख लेते हैं, two root three plus three root two. जरा बताओ कितने टर्म्स हैं, दो टर्म्स हैं, तो कैसा नंबर हुआ, बाइनोमियल इरेशनल नंबर हुआ। और अब अगर इसका कॉन्जुगेट हम लोग देखें तो कॉन्जुगेट क्या होगा, खुद यही नंबर होगा, सिर्फ बीच का साइन चेंज हो जाना है, ठीक है। तो इसका बेटा ये कॉन्जुगेट है और इसका कॉन्जुगेट पूछा जाए तो ये। और अब अगर हम लोग बेटा किसी भी बाइनोमियल इरेशनल नंबर को रैशनलाइज करना है तो इसके कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो नंबर किस में चेंज हो जाएगा, रैशनल नंबर में चेंज हो जाएगा। I think ये कॉन्सेप्ट समझ आ गया है। अब अगर ये चीज़ समझ आ गई है तो अब इस क्वेश्चन को समझना बड़ा आसान होगा, ठीक है। तो वापस आ जाते हैं आप अपने मेन क्वेश्चन पर, राइट। तो फर्स्ट पार्ट में बेटा जो नंबर हम लोगों को दे रखा है वो क्या है, फर्स्ट पार्ट में नंबर दिया है वन अपॉन रूट सेवन। अब बेटा डिनोमिनेटर हम लोग देखें तो रूट सेवन है और रूट सेवन दिया है, एक ही टर्म है, तो ये नंबर कैसा हुआ, ये नंबर हुआ कैसा, मोनोमियल। और जब मोनोमियल है तो हम लोग फिर से देख रहे हैं कि सेवन अपने आप में कैसा नंबर होता है, तो आप कहेंगे कैसा नंबर होता है, प्राइम नंबर। और अभी भी हम लोगों ने सीखा है कि अगर रूट में प्राइम नंबर लिखा है तो बेटा इसको रैशनलाइजिंग फैक्टर इसका क्या होगा, ठीक है, इसका रैशनलाइजिंग फैक्टर होगा खुद यही नंबर। मतलब अगर इसको हम लोगों को रैशनलाइज करना है तो क्या करें, रूट सेवन से ही मल्टीप्लाई करें, ठीक है। और जब नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो बेटा ओरिजिनल वैल्यू चेंज ना हो जाए, इसके लिए हम लोग ऊपर भी मल्टीप्लाई करते हैं। बात क्लियर है।
सो, इसको लिखा जा सकता है, देखो वन अपॉन रूट सेवन ऐसे ही था, और इसको अगर हम लोगों को रैशनलाइज करना है तो किससे मल्टीप्लाई, रूट सेवन से मल्टीप्लाई, लेकिन सिर्फ नीचे मल्टीप्लाई कर दोगे ना तो क्या होगा, ओरिजिनल वैल्यू चेंज हो जाएगी। तो बेटा वैल्यू चेंज ना हो, जो नंबर हम लोगों को दे रखा है एग्जैक्टली वो नंबर एज it is बना भी रहे और हम लोगों का डिनोमिनेटर एक रैशनल नंबर में चेंज हो जाए, ये है मेन कॉन्सेप्ट। ठीक है, तो बेटा क्या किया जाए, रूट सेवन से अगर आप नीचे मल्टीप्लाई कर रहे हो तो ऊपर भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, सो that original value पर कोई भी फर्क ना पड़े। तो बेटा आपने रूट सेवन से मल्टीप्लाई और रूट सेवन से डिवाइड कर दिया। अब देखो वन का मल्टीप्लाई रूट सेवन में करोगे तो क्या मिलेगा, रूट सेवन ही मिलने वाला है। ठीक है, और रूट सेवन और रूट सेवन का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। लास्ट वीडियो में हम लोगों ने सीखा था कि अंडर रूट ए और अंडर रूट ए का मल्टीप्लाई करेंगे तो ए मिलेगा, अंडर रूट फाइव और अंडर रूट फाइव का मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव मिलेगा, अंडर रूट थ्री और अंडर रूट थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री हम लोगों को मिलता है। तो रूट सेवन और रूट सेवन का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, सेवन। और अब हम लोग देख रहे हैं कि भाई जो नंबर था उसकी ओरिजिनल वैल्यू तो हम लोगों ने चेंज नहीं करी है, मतलब इसकी भी एग्जैक्टली यही वैल्यू है, लेकिन यहाँ पे जो डिनोमिनेटर बेटा इरेशनल नंबर था, अब हम लोग देखें तो डिनोमिनेटर कैसा बन गया, एक रैशनल नंबर बन गया है। तो इस तरीके से हम लोगों ने इस नंबर के डिनोमिनेटर को रैशनल में चेंज कर दिया, मतलब इसको रैशनलाइज कर दिया है। I think पहला वाला पार्ट समझ आ गया है। ठीक है, चलते हैं बेटा दूसरे पार्ट पर। जब हम लोग इस क्वेश्चन के दूसरे पार्ट पर आए तो नंबर दे रखा है हम लोगों को one upon under root seven minus under root six. बेटा कितने टर्म्स हैं, दो टर्म्स हैं, और जब भी दो टर्म्स हुआ करें ना तो इनको हमेशा बेटा ब्रैकेट में रखा करो, कंफ्यूजन नहीं तो क्रिएट हो जाते हैं। करेक्ट है, तो ब्रैकेट में हम लोगों ने रख दिया। अब बेटा दो टर्म्स हैं तो ये नंबर कैसा हुआ, ये नंबर हुआ बेटा बाइनोमियल। और बाइनोमियल अगर नंबर होता है और उसको हम लोगों को रैशनलाइज करना है तो सीखा था इसके कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई किया जाता है। और कॉन्जुगेट का मतलब क्या होता है, खुद वही नंबर सिर्फ बीच का साइन चेंज होगा। मतलब under root seven minus under root six को अगर रैशनलाइज करना है तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे किससे, under root seven plus under root six से। ठीक है, तो नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे तो नंबर कैसा हो जाएगा, रैशनल बन जाएगा। लेकिन बेटा अगर सिर्फ नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो ओरिजिनल वैल्यू चेंज हो जाएगी। और किसी भी फ्रैक्शन में अगर सिर्फ हम लोग न्यूमरेटर को ट्रीट करें या डिनोमिनेटर को ट्रीट करें, यानी कि सिर्फ न्यूमरेटर को किसी नंबर से मल्टीप्लाई करें या डिवाइड करें, तो फिर ऐसे केस में ओरिजिनल वैल्यू चेंज हो जाती है। और ओरिजिनल वैल्यू चेंज ना हो तो वही बेटा एक्शन, वही बेटा ऑपरेशन न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में करना होता है। करेक्ट है, तो इसका मतलब इस नंबर को बेटा चेंज करना है रैशनल नंबर में तो मल्टीप्लाई करना होगा कॉन्जुगेट से, और इसका कॉन्जुगेट हुआ root seven plus root six. और ओरिजिनल वैल्यू ना चेंज हो, रिपीट कर रहा हूँ, क्यों ऊपर मल्टीप्लाई करते हैं हम लोग, इसलिए करते हैं कि ओरिजिनल वैल्यू चेंज ना हो।
तो बेटा ओरिजिनल वैल्यू चेंज ना हो तो ऊपर भी किससे multiply, root seven plus root six से मल्टीप्लाई करना होगा, ठीक है जी। अब बेटा वन का मल्टीप्लाई इस ब्रैकेट के साथ करोगे तो यही ब्रैकेट आएगा, मतलब आप ऊपर लिख सकते हो under root seven plus under root six, one का मल्टीप्लाई करने के बाद। और यहाँ पे जो फॉर्म बन रही है वो कैसी फॉर्म है, ये फॉर्म है बेटा a minus b into a plus b जैसी। देखो इसको अगर आप ए पढ़ो और इसको बी पढ़ो, ठीक है, तो ये भी ए है और ये भी बी। यहाँ पे ए माइनस बी और यहाँ पे फॉर्म है ए प्लस बी, और हम लोग जानते हैं कि a minus b into a plus b का बेटा प्रोडक्ट क्या होता है, ये होता है a square minus b square, ठीक है। जहाँ पे ए की जगह पे क्या देख रहे हैं, ए की जगह पे हम लोग देख रहे हैं सेवन, तो इसका स्क्वायर लिखेंगे, फिर माइनस का बी स्क्वायर होता है और बी की जगह पर क्या है बेटा, अंडर रूट सिक्स है, तो इसका स्क्वायर। और फिर से हम लोग देख, देखो वापस यहीं पे आ जाए, root a into root a का मतलब क्या होता है, एक ही नंबर को बेटा दो बार मल्टीप्लाई करें तो इसी को क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट ए का स्क्वायर, और इसकी वैल्यू किसके बराबर होती है, ए के बराबर होती है, समझ आया। Root five into root five का मतलब क्या है, अंडर रूट फाइव का स्क्वायर, और इसकी वैल्यू देखो किसके बराबर है, फाइव के। Root three into root three लिखे हैं तो ये होगा रूट थ्री का स्क्वायर, और इसकी वैल्यू क्या है बेटा, थ्री है, ठीक है। तो जरा बताओ रूट सेवन का स्क्वायर करेंगे तो इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं हम लोग सेवन, और रूट सिक्स का स्क्वायर करेंगे तो इसको हम लोग लिख सकते हैं सिक्स, ठीक है। लिख देते हैं, पहले ऊपर वाला टर्म लिखते हैं। तो भाई ऊपर हम लोगों को क्या दिया है, under root seven plus under root six, नीचे क्या लिख सकते हैं हम लोग, सेवन माइनस सिक्स, ठीक है जी। अब under root seven plus under root six जो ऊपर लिखा था वो तो हम लोगों ने एज it is लिख दिया, और सेवन माइनस सिक्स का मतलब क्या हुआ, वन, और किसी भी नंबर का डिनोमिनेटर वन है तो उसको लिखने की ज़रूरत है बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। तो इसको क्या लिख सकते हो, under root seven plus under root six, finally ये आंसर निकल के आया। और अब अगर इसके डिनोमिनेटर की बात करें तो जब डिनोमिनेटर नहीं दिखता तो हमेशा क्या होता है, वन होता है, राइट। नंबर था ये जिसका डिनोमिनेटर ये था, जो कि अपने आप में रैशनल नंबर था। अब हम लोगों ने बिना ओरिजिनल वैल्यू को चेंज करे हुए इसका डिनोमिनेटर क्या फाइंड कर लिया, वन, यानी कि डिनोमिनेटर जो कि इरेशनल था उसको हम लोगों ने रैशनल में चेंज कर दिया, मतलब हम लोगों ने रैशनलाइज कर दिया, ठीक है जी। ये पार्ट भी आपको समझ आ गया होगा। तो बात करें बेटा थर्ड पार्ट, अब नंबर हमें क्या दिया है, under root five plus under root two, binomial है बेटा, ब्रैकेट में रखना है, लास्ट क्वेश्चन में डिस्कस किया है। अब बेटा इसको अगर चेंज करना है रैशनल नंबर में तो क्या करना होगा, कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई, और कॉन्जुगेट क्या होगा, खुद यही नंबर होगा, सिर्फ बीच का साइन चेंज। लेकिन सिर्फ नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो बेटा वैल्यू चेंज हो जाएगी, और वैल्यू चेंज ना हो तो इसके लिए ऊपर भी इसी नंबर से मल्टीप्लाई करो।
ठीक है जी। वन का मल्टीप्लाई इस ब्रैकेट के साथ करोगे तो यही मिलेगा root five minus root two, और नीचे a plus b into a minus b, जैसा कि यहाँ पे हम लोगों ने किया है। ए की जगह पे क्या दिख रहा है, a plus b into a minus b है, तो क्या होगा इसका product a square minus b square जैसी फॉर्म का। जहाँ पे ए की जगह पे क्या देख रहा है, रूट फाइव, तो इसको क्या लिखेंगे, रूट फाइव का स्क्वायर माइनस बी की जगह पे क्या है बेटा, रूट टू, तो इसको लिखेंगे कुछ इस तरीके से। ऊपर वाला नंबर ऐसे ही लिखो और नीचे बेटा रूट फाइव का स्क्वायर है तो इसको क्या लिख सकते हो, इसको लिख सकते हो आप फाइव माइनस रूट टू का स्क्वायर कितना होगा, टू, ठीक है। ऊपर ऐसे ही लिखो root five minus root two, और नीचे बेटा फाइव में से टू माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये बन जाएगा थ्री। तो बेटा नंबर था देखो ये इरेशनल नंबर था, इसको चेंज कर दिया हम लोगों ने बेटा थ्री में बिना ओरिजिनल वैल्यू चेंज करे, मतलब डिनोमिनेटर को हम लोगों ने रैशनलाइज कर दिया, करेक्ट है। तो ये हम लोगों ने थर्ड पार्ट कंप्लीट किया। अब आ जाते हैं बेटा क्वेश्चन के फोर्थ पार्ट पर। तो फोर्थ पार्ट में हम लोगों को नंबर क्या दिया है, हम लोगों को नंबर दे रखा है one upon under root seven minus two. अब हम लोग देखें जिस नंबर के डिनोमिनेटर को हम लोगों को रैशनलाइज करना है उसका डिनोमिनेटर में कितने टर्म्स है, दो टर्म्स है, मतलब कैसा नंबर हुआ, बाइनोमियल। और अब अगर ये बाइनोमियल है तो इसको रैशनलाइज करने के लिए क्या करेंगे, कॉन्जुगेट से मल्टीप्लाई, ठीक है। तो भाई इसका कॉन्जुगेट क्या होगा, खुद यही नंबर होगा, सिर्फ बीच का साइन चेंज होगा, ठीक है। पहले तो ये नंबर लिख लो एक बार। अब इसको रैशनलाइज करना है तो बेटा कॉन्जुगेट हुआ रूट सेवन प्लस टू, और बेटा नीचे मल्टीप्लाई किया है तो ऊपर भी मल्टीप्लाई करना होगा जिससे कि ओरिजिनल वैल्यू चेंज ना हो। तो ऊपर मल्टीप्लाई कर दिया हम लोगों ने रूट सेवन प्लस टू से, ठीक है जी। अब बेटा वन का मल्टीप्लाई इसमें करोगे तो यही मिलेगा, मतलब under root seven plus two as it is लिख सकते हो। और नीचे जो फॉर्म तैयार हो रही है वो कैसी है, a minus b into a plus b जैसी। और a minus b into a plus b का बेटा प्रोडक्ट किस फॉर्म का होता है, a square minus b square जैसी फॉर्म का, जहाँ पे ए की जगह पे क्या है, रूट सेवन है तो इसको ए स्क्वायर जैसी फॉर्म में रखा, माइनस बी की जगह पे क्या है टू, तो बेटा इसको बी स्क्वायर जैसी फॉर्म में रख दिया। अब ऊपर वाला नंबर तो बेटा ऐसे ही लिख दो, और नीचे देखें तो रूट सेवन है और इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या मिलेगा हम लोगों को, सेवन मिलेगा, माइनस का साइन है आपको। टू का स्क्वायर करोगे तो क्या मिलेगा, फोर। तो फाइनली क्या मिल रहा है, रूट सेवन प्लस टू ऊपर, और सेवन में से फोर माइनस करें तो कितना आएगा, थ्री, करेक्ट है। बेटा जो नंबर था हम लोगों का ये था ओरिजिनली, जिसका डिनोमिनेटर अपने आप में एक रैशनल नंबर था, और अब हम लोग के सामने इसका डिनोमिनेटर क्या आ गया, थ्री आ गया, मतलब रैशनल नंबर आ गया, और रैशनल नंबर आ गया तो हम लोगों ने इसके डिनोमिनेटर को रैशनलाइज कर दिया, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि ऑल फोर पार्ट्स आप लोगों को बढ़िया से समझ आए होंगे, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट अच्छा लगा होगा। अगर ऐसा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, और अगर हो सके तो इस वीडियो लेक्चर को अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर दें। मैं फिर से आता हूँ एक और नए इसी तरीके के क्वेश्चन के साथ में। Till then keep learning and thank you for watching this video.